हम कहते नहीं थकते कि भारत एक बार फिर विश्व गुरु बनेगा।लेकिन भारत पहले से ही विश्व गुरु था और आज भी है। क्यों विश्व गुरु था ये किसी ने बताने की कोशिश नहीं की। हमने तय किया है कि हम जन जन को उन वजहों से अवगत कराएंगे जिसकी वजह से भारत विश्वगुरु था और आज भी है। हमारे प्राचीन गणितज्ञों, इंजीनियरों और वैज्ञानिकों द्वारा दुनिया को अनेकों तोहफे दिए गए। उनमें एक विधा है प्राचीन दंत चिकित्सा। बहुत कम लोगों को मालूम है कि यह प्राचीन भारतीयों की देन है। सिंधु घाटी सभ्यता भारतीय उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी क्षेत्र में पाई जाने वाली एक कांस्य युग की सभ्यता थी, जिसमें आज के पाकिस्तान, भारत, अफगानिस्तान और ईरान शामिल थे। यह क्षेत्र दांतों के दर्द को कम करने के लिए मनुष्य के प्रयासों के कुछ सबसे पुराने प्रमाणों का साक्ष्य है। सिंधु घाटी सभ्यता ने दंत चिकित्सा के 7000 ईसा पूर्व से प्रचलित होने के प्रमाण दिए हैं। मेहरगढ़ में एक खुदाई स्थल से धनुष ड्रिल के साथ दांतों के विकारों को ठीक करने वाले चिकित्सकों के प्रमाण भी प्राप्त हुए। 1700 के दशक तक कई प्राचीन डॉक्टरों ने दांतों के अंदर की नसों को उबाऊ कीड़े समझ लिया था। प्राचीन मिस्र के हेसी रे 3000 ईसा पूर्व में पहले नामित दंत चिकित्सक थे। उनके मकबरे से मिले शिलालेख ने उन्हें सबसे बड़ा दंत चिकित्सक होने का दावा पुख्ता किया। प्राचीन यूनानी विद्वानों हिप्पोक्रेट्स और अरस्तु ने दंत चिकित्सा पर व्यापक रूप से लिखा है, जिसमें दांतों के फटने के पैटर्न, सड़े हुए दांतों और मसूड़ों की बीमारी के उपचार, संडासी का उपयोग कर दांत निकालना और ढीले दांतों और खंडित जबड़े को स्थिर करने के लिए तारों का उपयोग करना शामिल है। तांग राजवंश पहली दर्ज सभ्यताओं में से एक है जिसने दांतों की सड़न के लिए एक प्रकार के मिश्रण का उपयोग किया। अपने अगले अंक में एक और नई विधा प्रस्तुत करेंगे जिससे सिद्ध होगा कि हम विश्व गुरु क्यों हैं।